हेलो दोस्तों आप सकता सुवागता जिके हमारी और नई वीडियो में आज इस वीडियों बात करने वाले दोस्तों टाटा पंच गाड़ी को अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको इसकी नई कैस प्राइस क्या देखने को मिलेगी अगर आपका वज़ट कम है और आपको करा इस गाड़ी वो फाइनस पे तैसी कम से कम डाउन पेमेंट क्या कर सकते हैं लोन अमाउंट क्या होगी और महीने की EMI क्या देनी होगी इस सभी बातें आपको वीडियो में बताएंगे तो प्लीज वीडियो में बने रहें वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करे तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस गाड़ी के कैस प्राइस के बारे में लोकेशन हमने आप रही है न्यों देलीगी एक्सो रूम प्राइस आपको छे लाग्ट रासी हजार नुस्टो रुपे वहीं आठी अमाउंट पे करना होगा चप्पन हजार आठ सो बढ़ में रुपे वहीं इन सोरस चार्ज के लगेगे शती हजार साथ सो तेईस रुपे वहीं अधर चार्ज देना होगा आपको 21 रुपे सभी टैक्सों को जोडने के बाद हमने इसकी ओन रोड प्राइस को निकाला है ओन रोड प्राइस आपको साथ लाग आसी हजार शैसो पंदरा रुपे से आठ लाग पंदरा हजार दोस्सो रुपे के बीच में देखने को म लाग पच्पन हजार रुपे की इसकी लोन अमाउंट आपको से लाग पच्ची हजार शैसो पंदरा रुपे निकल गे आती है दोस्तों अगर आप करादे कंपनिया बैंक से फाइनस और रहता है रेट ओफ इंटरेस्ट नो प्रसेंट और लेते हैं टाइम अगले पांस सा यानि 60 महीने इसकी लोन अमाउंट को कम्प्लीट करने के लिए तो इसकी महीने की इएम आई आपको 12,960 रुपे परमन निकल के आती है दोस्तों तो दोस्तों यह तो बात भी मारे पहले प्लान के बारे में जानकारी अब बात करते हैं हमारे दूसरा प्लान जो हमने लिए आपको इसकी पर मंथ की इएम आई 10,060 रुपे परमन निकल के आती है दोस्तों तो दोस्तों आज किस वीडियो में हमने आपको टाटा पंच गार्डी के कास्प्राइस स्पैसिकेशन और फाइनस की इएम आई दोस्तों अगर आप दिचाते किसी गाड़ी पाइक के बारे में जानना इस लोकेशन और कितने डाउन बेर्ड बे जानना चाहते हैं आप अमें नीचे वीडियो में कमेंट कर सकते हैं हम आपके कमेंट कर रिपलाई करने पूरी कोशिस करेंगे तो आपको ये वीडियो कैसे लगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यावाद